क्या आपको पता है कि आप इस कॉल वाले ऑप्शन में नंबर टू को लॉन्ग प्रेस करे रहोगे तो क्या होगा? नहीं पता ना? मुझे भी नहीं पता था, लेकिन आज आपको भी पता चल जाएगा कि अगर आप कॉल वाले बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखे रहोगे तो आप एक ऑसम चीज़ कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं चार ऐसी ट्रिक जो सच में किसी को नहीं पता होगा, और एक बोनस ट्रिक उनके लिए जो इस वीडियो को लास्ट तक देखते हैं। तो सबसे पहले आप अपना call app ओपन कर लीजिए, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा सेटिंग का, इस पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको जो मेन आपको मैं सेटिंग बताने वाला हूँ वो बहुत ही कमाल का है। दोस्तों, हम सभी लाइफ में इतने सारे बिजी रहते हैं, इतने बिजी रहते हैं कि अगर कोई कॉल कर रहा होगा तो उसका कॉल तो मिस हो ही जाता है, बट उसे हम बाद में कॉल करना भी भूल जाते हैं। तो यहाँ पे आपके लिए आपके phone में एक सेटिंग है कि आप चाहते हैं कि आपके मिस कॉल का रिमाइंडर आए, मतलब आपको पाँच-पाँच मिनट में कोई आपको रिमाइंड करे कि हाँ भाई मैंने आपको मिस कॉल किया था, तो वो आपका phone बन सकता है। कैसे? तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा एडवांस सेटिंग, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा मिस कॉल रिमाइंडर, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं कि वो कितनी बार आपको पाँच-पाँच मिनट में रिमाइंड करे। मैं चाहता हूँ कि मुझे दो बार करे, दो सेलेक्ट कर दिया, डन कर दिया, हो गया। अब मुझे ये एक नोटिफिकेशन साउंड देगा जब भी किसी का कॉल मिस कॉल में रहेगा। मेरी तरह आप भी चाहते होंगे कि यार किसी एक ही बंदे का या एक ही बंदी का मेरे phone में कॉल रिकॉर्डिंग हो और किसी का भी नहीं हो। लिटरली सच में आप भी ये चाहते हो तो यार इस वीडियो को एक लाइक कर ही देना। तो सबसे पहले आपको इस थ्री लाइन पे ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, सेटिंग में जाना होगा। यहाँ पे ऊपर में आपको एक ऑप्शन दिखेगा कॉल रिकॉर्डिंग, इस पे क्लिक करना है, इसे ऑन कर देना है ताकि ये आपके phone में ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्ड कर सके। अब हम बात कर रहे थे किसी पर्टिकुलर एक बंदे या बंदी का कॉल रिकॉर्ड हो, तो उसके लिए यहाँ पे आप क्लिक कीजिए सेलेक्ट नंबर्स पे। जब सेलेक्ट नंबर्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा कस्टम लिस्ट, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नीचे बॉटम में एक प्लस का ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और उसका नंबर ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं एक बंदे को सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैंने टिक कर दिया। अब जब भी इससे मैं बात करूँगा, चाहे इसका कॉल आए या मैं इधर से करूँ, ये ऑटोमेटिक सिर्फ इसी का कॉल रिकॉर्ड होगा और किसी का कॉल रिकॉर्ड नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात कर रहे थे कि अगर हम नंबर दो को लॉन्ग प्रेस करे रहेंगे, जैसे कि अभी मैं लॉन्ग प्रेस करे रहा हूँ और देख सकते हैं यहाँ पे मुझे ऑटोमेटिक कॉल लग गया।
ओके गाइज, तो इस तरीके से आप अपने phone में कैसे कर सकते हो। यहाँ पे आपको डायरेक्ट यहीं पे शॉर्टकट मिल जाता है कि अगर आप नंबर टू पे तो मेरा कॉल सेट है, थ्री पे अगर आपका सेट नहीं है तो थ्री पे लॉन्ग प्रेस करे रहिए। करने के बाद यहाँ पे आपको कह रहा है कि assign a quick dial number, तो आप यहाँ पे यस कीजिए और यस करने के बाद यहाँ पे उस बंदे या बंदी का नंबर सेलेक्ट कर लीजिए जिसे आप ऑटोमेटिकली अगर आप नंबर तीन पे लॉन्ग प्रेस करे रहेंगे तो उसे कॉल लग जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पे मैं बिग ब्रो को सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद अब जब भी मैं नंबर तीन को लॉन्ग प्रेस करे रहूँगा तो ये ऑटोमेटिक मेरे बिग ब्रो को कॉल लगा देगा। तो दोस्तों इस तरीके का आप ऑसम चीज़ कर सकते हैं अपने phone में। दोस्तों जब भी हम मीटिंग में होते हैं या फिर कहीं ऐसे काम में व्यस्त होते हैं जहाँ पे हमारा कॉल साइलेंट मोड में नहीं रहता है, तो अगर आप अपने phone को साइलेंट मोड में रखना भूल चुके हो ऐसे इम्पोर्टेंट जगह पे, तो आपके phone में एक ऐसी सेटिंग है जिसे अगर आप ऑन करके रखते हो और जब भी आपके phone में कॉल आती है तो जब आप अपने phone को ऐसे कहीं पे भी, कहीं पे भी फ्लैट सरफेस पे ऐसे डाउन कर दोगे ना तो आपका phone साइलेंट हो जाएगा। तो इसके लिए आपको जाना है अपने सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको जाना है apps के सेक्शन में। तो आप अपने phone में apps का सेक्शन फाइंड कर लीजिए। उसके बाद आपको जाना है यहाँ पे सिस्टम App Settings, इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा कॉल सेटिंग, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा इनकमिंग कॉल सेटिंग, इस पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आपको मिलेगा फ्लिप टू साइलेंट रिंगर। जब आप इसे ऑन कर देंगे तो करने के बाद अब जब भी आपके phone में कोई भी इनकमिंग कॉल आएगा तो आप अपने phone को ऐसे फ्लैट सरफेस पे रख दोगे तो आपका phone साइलेंट मोड में चला जाएगा। अब दोस्तों अगर आपके phone में ये वाली सेटिंग नहीं होगी तो नीचे मैंने एक एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक दे दिया है, उसे डाउनलोड करके इसे एक्टिवेट करके आप अपने phone में फ्लिप टू साफ फीचर को एक्टिवेट कर सकते हो। अब दोस्तों इस सेटिंग के अंदर आ ही चुके हो तो यहाँ पे मैं आपको एक बोनस सेटिंग के बारे में बता ही देता हूँ, क्योंकि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हो तो कुछ तो अलग नॉलेज आपको मिलना चाहिए। जब भी हमारे phone में कोई अननोन बंदा कॉल करता है तो उसका भी रिंग बजता है। यस गाइज, उसका भी रिंग बजता है यार। अननोन बंदे का रिंग कैसे बज सकता है? हो सकता है आपने किसी को नंबर दिया हो तो वो अननोन हो सकता है, बट जब भी कोई अननोन आपको फर्स्ट टाइम कॉल करेगा, फर्स्ट टाइम कॉल करेगा अननोन नंबर जो आपके phone में सेव नहीं होगा, तो अगर आप चाहते हैं कि उसका फर्स्ट कॉल रिंग ना करे तो यहाँ पे आप इसे टर्न ऑन कर दीजिए। और जब भी वो बंदा या बंदी जिसे आपने नंबर दिया होगा वो अगर फर्स्ट कॉल करती है या करता है तो आप अगर उसका कॉल नहीं पिक करते हो तो वहाँ पे तो आपका थोड़ा सा इम्प्रेशन बनेगा ही।
कभी-कभी ऐसा भी होता है कि बात वहीं पे ख़त्म भी हो जाती है, बट ये फीचर है, मैंने आप सभी को बता दिया कि जब भी कोई अननोन नंबर आपको कॉल करेगा तो उसका फर्स्ट कॉल आपको रिंग नहीं करेगा जब आप इस सेटिंग को ऑन रखोगे तब। तो दोस्तों ऐसे ही मैं आप सभी के लिए कमाल कमाल का ट्रिक, tips & tricks लाते रहता हूँ। तो वीडियो को सब्स-, हाँ यार, वीडियो को सब्सक्राइब कोई करता है तो चैनल को लाइक करके, क्या यार, तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आप सभी के लिए ऐसे ही वीडियोस लाते रहता हूँ।